नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sahitya Jyoti में। आज के इस वीडियो में हम लोग सोहनलाल द्विवेदी जी द्वारा रचित जागरण गीत नामक पाठ के प्रश्न उत्तर को देखेंगे। तो चलिए देरी ना करते हुए हम प्रश्न उत्तर को देखते हैं। परंतु इससे पहले वाली वीडियो में हम लोगों ने इसी पाठ की व्याख्या को भी देखा है, तो यदि आपने व्याख्या को नहीं पढ़ा है तो अवश्य एक बार पढ़ ले ताकि आप इस प्रश्न उत्तर को अच्छे से समझ सकें, इसको हल करने में आपको मदद मिलेगी। आइए प्रश्न उत्तर देखते हैं। सर्वप्रथम वस्तुनिष्ठ प्रश्नोत्तर, जिसके अंदर बहुविकल्पी प्रश्न है। तो निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर विकल्प से चुनकर लिखें। ठीक है, पहला प्रश्न, जागरण गीत कविता के कवि हैं, यानी कि इनके कविता, ये जो जागरण गीत कविता है इसको किसने लिखा है? तो आपको अच्छे से पता है जागरण गीत कविता जो है वो सोहनलाल द्विवेदी जी की रचना है। तो इसका सही विकल्प जो है वो तीसरा है, सोहनलाल द्विवेदी। छह नंबर प्रश्न देखिए, कवि इस कविता द्वारा कैसे लोगों को जगाने की बात कर रहा है, कैसे लोगों को जागृत करने का प्रयास कर रहा है? आइए इसके विकल्प को देखते हैं। तो इसमें चार विकल्प है। पहला, वास्तविक जीवन वालों को, दूसरा कल्पनात्मक जीवन वाले, तीसरा कर्मशील जीवन वाले को, और चौथा निराश जीवन वाले को। तो आपको अच्छे से पता है कि इस कविता में कवि जो है ऐसे व्यक्तियों को जगाने का प्रयास कर रहे हैं जो कल्पनाशील है, कल्पना की दुनिया में रहते हैं, आलस में पड़े रहते हैं और बड़ी बड़ी ऊंची ऊंची केवल ख्वाब बनते हैं। तो उन्हें कवि अपनी कविता के माध्यम से जगाने का प्रयास कर रहा है और इसीलिए इस कविता का नाम जागरण गीत पड़ा है। तो इसका जो सही उत्तर है वो है कल्पनात्मक जीवन वाले। आइए हम इस पाठ के जो लघुत्तरीय प्रश्न है उन्हें देखते हैं। तो पहला प्रश्न क नंबर, उदयाचल और अस्ताचल शब्दों का क्या अर्थ है? तो देखिए, उदयाचल और अस्ताचल शब्दों का अर्थ क्रमश पूर्व और पश्चिम दिशा है। उदयाचल के लिए है पूर्व दिशा और अस्ताचल के लिए है पश्चिम दिशा। ठीक है, वास्तव में पूर्व दिशा के उस कल्पित पर्वत का नाम उदयाचल है जहां से सूर्य उदित होता है, जबकि अस्ताचल पश्चिम दिशा के कल्पित पर, पर्वत का नाम है जहां सूर्य अस्त होता है। यानी कि उदयाचल से सूर्य उदित होता है और अस्ताचल में क्या होता है, सूर्य डूब जाता है, अस्त हो जाता है। आगे के प्रश्नों को देखते हैं। छह नंबर, विपथ होने का आशय क्या है? उत्तर देखिए, विपथ होने का आशय है राह से भटकने से संबंधित है। ठीक है, राह से भटकना हम जिसे कहते हैं, विपथ होने का आशय राह से भटकने से संबंध है। दूसरा प्रश्न देखते हैं, ग नंबर, कल्पना में उड़ने से कवि का क्या तात्पर्य है? तो उत्तर देखिए, कल्पना में उड़ने का अर्थ वास्तविक जीवन से मुंह मोड़कर कल्पनाओं की दुनिया में जीने से संबंध है, यानी कि वास्तविक जीवन से हटकर केवल कल्पना की दुनिया में रहना। घ नंबर प्रश्न, मझधार से कवि किसको और कैसे पार लगाएगा? उत्तर देखिए, मझधार से कवि लोगों को पार लगाएगा। वह अपनी कविता के द्वारा लोगों में वह प्रेरणा भर देगा कि वे जीवन संघर्ष को पार कर लेंगे। उनके अंदर इतनी प्रेरणा भर देगा कि वे अपना कार्य स्वयं करने के लिए, अपने जीवन संघर्ष को पार करने के लिए तत्पर हो जाएंगे। आइए आगे बोधमूलक प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न क नंबर, प्रस्तुत कविता में कवि किसे जगा रहा है और उन्हें क्या हिदायतें दे रहा है? उत्तर देखिए, प्रस्तुत कविता में कवि उन लोगों को जगा रहा है जो वास्तविक स्थितियों से मुंह मोड़कर कल्पनाओं की दुनिया में जीते हैं। कवि ऐसे ही लोगों को हिदायतें दे रहा है, उन्हें हिदायत दे रहा है कि अब कल्पना करना छोड़कर वास्तविक जीवन में जीने का, वास्तविक जीवन जीने का प्रयास करें। छह नंबर प्रश्न देखते हैं, मानव मन की किन संकीर्णताओं, संकीर्णता का अर्थ मैंने आपको पहले भी बताया था, क्षुद्रता या छोटापन जिसे हम कहते हैं, का वर्णन पाठ में हुआ है, उसका वर्णन करें, उनका वर्णन करें। तो उत्तर देखिए, कवि ने मानव मन की अनेक संकीर्णताओं की ओर संकेत किया है। तो आज के लोगों में, आज के लोगों के मन में जाति को लेकर, धर्म, संप्रदाय, अमीर गरीब को लेकर अनेकों संकीर्णताएं बनी हुई हैं। तो जब तक हमारे मन में साहस शक्ति का संचार नहीं होगा, आत्मबल नहीं बढ़ेगा, तब तक हम प्रगति के मार्ग पर अग्रसर नहीं हो सकते हैं, इन संकीर्णताओं से मुक्त नहीं हो सकते हैं। और कवि का यही उद्देश्य है कि वे अपनी कविताओं के माध्यम से इन संकीर्णताओं से हमें मुक्त करें। क नंबर प्रश्न देखते हैं, कवि लोगों को क्या करने और क्या न करने का संदेश दे रहा है? उत्तर देखिए, कवि लोगों को यह संदेश दे रहा है कि वे सजग, सावधान होकर कर्तव्य पथ पर आगे बढ़े। कल्पना लोक में विचरना, विचरना यानी घूमना, बंद कर वास्तविक जगत में रहे। मन में केवल कल्पनाएं ना करें, वास्तविक जीवन के बारे में मन की संकीर्ण रूढ़ियों के बंधन को तोड़कर उदारवादी और मानवतावादी दृष्टिकोण अपनाए। कहने का मतलब यह है कि वे चाहते हैं कि लोग जो है वो कल्पनाशीलता की दुनिया से बाहर निकलकर वास्तविक जीवन में आए और मानवतावादी, एक मनुष्य को दूसरे मनुष्य से प्रेम हो, इस भावना का विकास करना चाहते हैं। आगे के प्रश्नों को देखते हैं।
निम्न पंक्तियों का भाव स्पष्ट करें। तो पंक्ति क्या दी गई है? यह पहली पंक्ति है कि प्रगति के पथ पर बढ़ाने आ रहा हूँ। इस पंक्ति का हमें, इस पंक्ति का हमें क्या करना है? भाव स्पष्ट करना है। तो देखिए, प्रस्तुत पंक्ति में कवि कह रहा है कि वह लोगों को प्रगति की ओर ले जाना चाहता है, यानी विकास की ओर ले जाने के लिए प्रस्तुत है। कवि लोगों के मन में शक्ति, साहस का संचार कर रहा है और प्रेरित कर रहा है कि वे आलस्य, अकर्मण्यता छोड़कर कर्तव्य परायण बने, यानी कि अपने कर्तव्य को पालन करे, कल्पना करना छोड़कर वास्तविक जीवन, वास्तविक धरातल पर आ जाए। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखते हैं। फूल तुम जिसको समझते थे अभी तक, फूल मैं को बनाने आ रहा हूँ। तो ये एक पंक्ति आपको दी गई है, इस पंक्ति का भी आपको भाव स्पष्ट करना है। तो कवि लोगों को आश्वस्त कर रहे हैं कि लोग जिसे कांटा समझ रहे हैं, कवि उसे फूल बनाने के लिए प्रस्तुत है। वे लोगों के दुखों को दूर कर उसे सुख के रूप में बदलना चाहता है। फूल बनाने का अर्थ है दुखों को दूर करके उसे सुख में बदलना। आइए अब जो है हम भाषा बोध के प्रश्न को देखते हैं। ठीक है, भाषा बोध के भीतर पहला ही कहा गया है कि निम्नलिखित शब्दों का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग करो। यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें उनका अर्थ लिखना है और फिर उन्हें वाक्य में प्रयोग करना है। तो पहला शब्द जो है वो है प्रगति। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इन शब्दों के अर्थ बताने हैं और उनका वाक्य प्रयोग करना है। तो प्रगति का अर्थ क्या होता है, उन्नति या विकास आप लिख सकते हो। प्रगति का अर्थ होता है विकास। पहले मैं अर्थ लिख रही हूँ, फिर उसके बाद वाक्य प्रयोग करेंगे। तो आप क्या कर सकते हो, आप इसमें खुद से भी वाक्य बना सकते हो। तो आप लिख सकते हो, भारत आर्थिक प्रगति की प्रगति की राह पर चल रहा है। आप अपने हिसाब से कोई भी वाक्य बना सकते हो, जरूरी नहीं कि केवल यही वाक्य लिखें। ठीक है, ये मैं अपने हिसाब से वाक्य बना दे रही हूँ, आप अपने हिसाब से कोई भी वाक्य बना सकते हैं। अरुण शब्द का अर्थ होता है लाल। ठीक है, अरुण यानी लाल। तो आप इसका उत्तर लिख सकते हो, अरुण वास्तव में सूर्य के लाल रंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इसीलिए हम उससे ही संबंधित वाक्य बना सकते हैं। ठीक है, दिन ढलने के दिन के ढलने के साथ ही सूर्य का रंग अरुण होता गया। ठीक है, फूल शब्द का अर्थ होता है कांटा या कंटक। आप कांटा भी लिख सकते हो, कांटा, और आप लिख सकते हो, आप बहुत सरल वाक्य बना सकते हो, कठिन वाक्य भी बना सकते हो, जैसा आपको उचित लगे। जैसे आप कर सकते हो, हमारे हृदय में भेद भाव रूपी फूल चुभ रहा है। ठीक है, इसी तरीके से आगे का शब्द जो है वो श्रृंखला। श्रृंखला का अर्थ होता है कड़िया, जो कि मैंने आपको व्याख्या में बताया था। का अर्थ बंधन भी होता है, जंजीर भी होता है। तो हम लिख लेते हैं जंजीर। तो आप लिख सकते हैं हमें असमानता, असमानता की श्रृंखला को तोड़ देना चाहिए। और इसके बाद आखिरी शब्द जो है वो है पतवार। पतवार जिससे नाव चलाई जाती है। तो आप इसके लिए चप्पू शब्द सबसे अच्छा रहता है, सभी समझ जाते हैं चप्पू का मतलब कहा जा रहा है जिससे नाव चलाया जाता है। ठीक है, राम ने नाव चलाने के लिए पतवार ले ली। ठीक है, तो यहाँ पर मैंने शब्दों के पहले अर्थ बताए हैं, फिर उनका वाक्य प्रयोग किया है। आप अपने हिसाब से कुछ भी वाक्य प्रयोग कर सकते हैं जो कि सही होना चाहिए। आइए आगे हम देखते हैं आगे का भाषा बोध। इसमें कहा गया है कि निम्नलिखित शब्दों का विलोम शब्द, विलोम यानी उल्टा, विलोम शब्द लिखें। तो आकाश का क्या होगा? आकाश का पाताल। इसी तरीके से कल्पना का यथार्थ, यथार्थ का मतलब होता है सच्चाई, ठीक है, जो वास्तविकता में हो।
दुख का सुख, गुरु, गुरु यानी भारी भी होता है, ठीक है, और बड़ा भी होता है, तो आप गुरु का अर्थ लिख सकते हैं लघु, ठीक है। और फूल का अर्थ आपका, फूल का जो विलोम होगा वो है शूल, शूल यानी कांटा, हम्म, तो फूल का शूल विलोम शब्द। आगे देखते हैं, देखिए पाठ से प्र वी अ सम उपसर्ग लगे शब्दों को चुनकर लिखिए। तो पाठ से कुछ ऐसे उपसर्ग हमें निकालने हैं जिसमें प्र, वी और अ लगा हो। तो उपसर्ग जो है वो हमेशा शब्दों के आगे में लिखता है। जैसे प्र वाला यदि हम कहें तो प्र से कौन सा शब्द है? प्रगति, ठीक। अगर आप वी वाला कहेंगे, वी वाला तो विपत, अ वाला अगर हम कहें अ उपसर्ग तो अतल, और सम का अगर हम बात करें सम का तो संपूर्ण। यहाँ पर मैंने कुछ शब्द दे दिया है, ठीक है। ये जो है प्र, वी, अ, सम, ये उपसर्ग है, शब्दों के आगे लगता है। आइए अब हम पर्यायवाची शब्द को देखते हैं। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं, हमें इनका पर्यायवाची लिखना है। पहला शब्द है नभ, जो कि बहुत ही सरल है, आप छोटे क्लास से भी पढ़ते आ रहे हैं, आप खुद से भी कर सकते हैं। नभ का आकाश, आसमान, जरूरी नहीं कि यही लिखे, अगर आपको कुछ और आता हो जो इसका पर्यायवाची हो तो वो लिख ले, जो आपको अच्छा लगता हो और सहजता से याद हो जाए। धरती का जमीन, धरा, वसुधा, इसी तरीके से फूल का पुष्प, सुमन, कुसुम। अगर हम सिंधु की बात करें तो सिंधी का, सिंधु का समुद्र, सागर, रत्नेश, रत्नाकर, बहुत सारा है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये पर्यायवाची भी खत्म हो गया। तो इस वीडियो में हम लोगों ने इस पाठ से संबंधित जो भी बहुविकल्पी प्रश्न थे, लघुत्तरीय प्रश्न थे, भाषा बोध के प्रश्न थे या बहुमूलक बोधमूलक प्रश्न थे, उसे हम लोगों ने हल कर लिया है और ये आप लोगों के लिए बहुत ही उपयोगी होगा, ऐसे मुझे आशा है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और यदि उपयोगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। इसी के साथ धन्यवाद।